नमस्ते फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मेरे government quarters के एंट्रेंस का makeover का आइडिया। जी हाँ, ये बहुत ही मैंने यूनिक रीत से और बहुत ही जुगाड़ू रीत से तैयार किया है और इसे तैयार करने के लिए मुझे काफ़ी समय लगा है, क्योंकि मैंने ऐसे ऐसे जुगाड़ किए हैं कि इसमें जो भी मैंने सजाया इसे मैं एज यूजुअल रख कर जा सकूँ और मेरे बाद जो इस घर में रहने आए वो भी इसका यूज़ कर सके। जी हाँ, क्योंकि अगर हम रेंटल के घर में रह रहे हैं या इस तरह से government quarters में रहते हैं तो हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है कि हम बार बार बहुत सारा सामान लेकर ट्रांसफ़र होती है तब हम सब सामान लेकर यहाँ से वहाँ हो नहीं सकते हैं, तब ये हमारे लिए बहुत ही आशीर्वाद रूप है। तो देखिए कि मैंने किस तरह से इसका जुगाड़ किया है। आप भी इस तरह से अपने घर को बहुत प्यारा सा सजा सकते हैं। ये मेरे क्लास वन quarters का एंट्रेंस है और एंट्रेंस होते ही इसमें दो बड़ी बड़ी सी विंडो है और नीचे बैठने के लिए कुछ इस तरह का सीटिंग अरेंजमेंट भी है। और ये जो है इसको मच्छर ना आए इसके लिए इसको नेट से पूरा कवरअप किया हुआ है। और इसके साथ आप देखेंगे तो ये बहुत पुराना है क्योंकि ये फिफ्टी इयर्स ओल्ड है। और इसके साथ यहाँ पर जो है एक शेल्फ दी गई थी ओपन, जिसे मैंने इस तरह से कर्टन से क्लोज़ किया है। घर में एंटर होने के लिए हमें दो दरवाजे मिलते हैं। हम मुख्य दरवाजे का यूज़ करते हैं और दूसरा जो है वो सर्वेंट रूम का है, उसे मैं क्लोज़ ही रखती हूँ। और अब इसे जो तैयार करना था मुझे, ये बहुत ही मेरे लिए जो है चैलेंजिंग वर्क था, क्योंकि ये इस तरह से निकलता रहता था। जब भी हम यहाँ पर बैठते थे तो कुछ ना कुछ अपने आप ही गिरता रहता था। तो पहले तो मैंने सोचा कि इसे जितना भी निकलता है उतना मैं निकाल दूँ। तो मैंने यहाँ पर जो है रसोई के ही जो यूटेंसिल्स है उसी का यूज़ किया है और इससे ही इसे निकाला है। और इस तरह निकाल लेने के बाद जितना भी निकलता था मैंने निकाल दिया और बाद में मैं यहाँ जेके वाइट सीमेंट का यूज़ कर रही हूँ। आप यहाँ बिरला पुट्टी का भी यूज़ कर सकते हैं, मुझे ये मिला है तो अभी मैं इसी से इसको लगा रही हूँ। और लगाने के टाइम आप जो है हाथ में अपने हैंड ग्लव्स पहनना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और इस तरह से मैं इसे लगा रही हूँ। लगाने का मेरा मेन मोटो ये है कि ये जो अब ज़्यादा कुछ ना निकले और ये इसके साथ बराबर फिक्स हो जाए। और मैं यहाँ पर हाथ से ही लगा रही हूँ, कुछ इसे मैंने स्पेशली कुछ टूल्स का यूज़ नहीं किया है, क्योंकि मेरा मेन मोटो यही है कि बस इसे लगा दूँ ठीक से और ये उबड़ खाबड़ रहे तो भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं आगे बताऊँगी कि मैं यहाँ ऐसा क्या लगा रही हूँ कि ये उबड़ खाबड़ रहे तो भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। जी हम देखिए कुछ मैंने इस तरह से लगा दिया है और ये बहुत ही मजबूताई से इसके साथ जो है बराबर लग गया है। और अब मैं क्या कर रही हूँ कि जो नीचे का भाग है ना, वहाँ पर मैंने इस तरह से ग्रीन ग्रास आर्टिफिशियल ली थी और ये मुझे फिफ्टी रुपीज़ स्क्वायर फुट मिली है और इसे मैं लगा रही हूँ। तो मैं इस तरह से दो पीसेस अलग-अलग इस तरह से कटवा कर लाई थी और इसे यहाँ लगा रही हूँ, तो इससे इसका लुक बहुत ही अलग आएगा।
अब इस तरह से इसे लगा लेने के बाद ऊपर के भाग में मैं क्या लगाऊँ? अगर मैं यहाँ वॉलपेपर लगा रही हूँ तो मुझे इसे बहुत अच्छी तरह से जो है यहाँ पर फिनिशिंग करना पड़ता। तो मैंने क्या किया, जब आपके साथ मैंने पर्स का आइडिया शेयर किया था ना, तब का ये बचा हुआ कपड़ा है, इसी को आपस में जोड़कर एक बड़े से पीस में लगा दिया है और फेविकॉल से मैं डायरेक्ट इसके ऊपर लगा रही हूँ। तो देखा ना, मैंने क्यों इसे ऊबड़ खाबड़ रखा तो भी प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि आगे के कपड़े पर भी इसी तरह से वर्क किया हुआ है, तो हमारा जो ये उबड़ खाबड़ भाग है वो इसमें विजिबल नहीं होगा। और फिर मैंने कुछ इसे प्लांट से कुछ सजा कर इस तरह से कंप्लीट किया है और देखिए इसका लुक कितना प्यारा आ रहा है। अब इसके ऊपर के साइड पर मुझे लगाने के लिए बहुत ही चैलेंजिंग लगा, क्योंकि मेरे पास कुछ भी नहीं था और मैंने एक सीडी को पसंद किया और पुरानी सीडी हम सबके पास होती है। और इसके ऊपर मैंने ये जो नीचे जो कपड़ा लगा था उसी के बचे हुए छोटे छोटे से पीसेस से बस उसी को लगाती जा रही हूँ और इसे तैयार किया है। और इस तरह करने के बाद मैंने फेविकॉल से इसे बराबर लगा दिया है। तो आप इस तरह से भी ऊपर के भाग को मैं जिस तरह से खिड़की में सजा रही हूँ सजा सकते हैं। मैंने बहुत सोचा कि यहाँ पर मैं कुछ पर्दा लगाऊँ, कुछ अलग तरह की डिजाइनिंग के फ्लावर्स लगाऊँ, लेकिन मुझे ये कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। तो फिर मैंने ये कुछ अलग ही तरह से इसे कंप्लीट किया और यकीन मानेंगे नहीं आपकी एक बनने के बाद कितना प्यारा लगा। ऊपर मैंने कुछ इस तरह से इसमें बेल लगा दी थी, ये बेल भी काफ़ी समय से मेरे पास पड़ी थी और नीचे एक आर्टिफिशियल फ्लावर को मैंने इस तरह से लगा दिया है। और इन सबको मैंने यहाँ पर जो है डबल टेप की सहायता से लगा दिया है और देखिए कितना प्यारा सा लुक लग रहा है और बिल्कुल यूनिक और बिल्कुल डिफरेंट ही लगेगा। इस तरह का आपको कहीं देखने को भी नहीं मिलेगा कहीं पर। वो मैंने बहुत ही जो है इसे तैयार किया है, बिल्कुल ही जीरो कॉस्ट। मुझे बहुत ही ये पसंद आया। पहले का आप लुक देखिए और अब का लुक देखिए कितना अलग है, कितना डिफरेंट है और आप इस तरह से इसे बिल्कुल आसान वे में घर पे तैयार कर सकते हैं। तो आप ये सोचना बंद कर दीजिए कि हमारे पास सामान नहीं है, कुछ नहीं है तो हम घर को कैसे सजा सकते हैं। आप घर को बहुत ही अपने क्रिएटिव आइडिया से बहुत ही जीरो कॉस्ट भी बहुत अच्छा सजा सकते हैं। और देखिए है ना बहुत ही प्यारा सा मेरा ये प्यारा सा जुगाड़ आपको कैसा लगा मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर से शेयर कीजिएगा। और अगर आपको लगता है कि यहाँ और कोई आइडिया से मैं इसे सजा सकती थी तो वो भी मुझे ज़रूर से बताइएगा। अब मैंने क्या किया है, कुछ इस तरह से प्रिंट आउट करा ली तो दस रुपये की इस तरह से प्रिंट आउट करा लेने के बाद मेरे पास फ्रिज का जो मेरा कार्टून था बॉक्स कार्डबोर्ड उसी को मैं यहाँ लगा रही हूँ। उसके ऊपर फेविकॉल से मैंने इसे चिपका दिया है और चिपकाने के बाद मैंने इसे कटर की मदद से कट कर लिया है। इसके बाद अब इंटरेस्टिंग तो अब होने वाला है कि मैंने इसे किस तरह से किया है, क्योंकि अगर हम फ़ोटो फ्रेम कराते हैं ना तो हमारे यकीनन डेढ़ सौ से दो सौ रुपये की फ़ोटो फ्रेम एक हो जाएगी। लेकिन सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये आएगा कि जब हम हमारा घर ट्रांसफ़र करेंगे तब ये सब कांच टूटने की जो है संभावना है। तो इससे तो अच्छा है कि मैंने इसे इस तरह से अपने एक दुपट्टे की जो लेस होती है ना बस उसी को यहाँ पर लगा दिया है साइडों में और इसे एक बिल्कुल नया सा लुक दे दिया और डबल टेप की मदद से इसे लगा दिया है। और ये वाले में मेरे पास लेस का कुछ अलग कलर था तो मैंने यहाँ नीचे जो है इस तरह से हैंगिंग कर दिया। और ये भी मैंने कार्डबोर्ड बॉक्स का जो आइडिया आपके साथ जूट के कार्डबोर्ड बॉक्स से आप किस तरह से ऑर्गेनाइजर बनाए उसके ही बचे हुए ये वो है उसी को लगाया। और ये दो आइडिया तो मैंने आपके साथ अभी रिसेंटली शेयर किए हुए हैं। तो इस तरह से मैंने इसे सजा लिया है। नीचे मैंने ये हाफ सर्कल में ये भी आपके साथ शेयर किया था कि आप किस तरह से जो है फ्लोर मैट बना सकते हैं।
और यहाँ पर मैंने अपनी बेटी का बनाया हुआ एक पेंटिंग को रखकर इसे कंप्लीट किया है। और यहाँ मैंने माता जी की चुंदी पर इस तरह से लाभ शुभ को रखा कर लगाया है। और इससे ये घर के एंट्रेंस में मैंने इस तरह से लगाया, ये भी आपकी इस तरह से साइड हैंगिंग तैयार किया, इसका मैंने डिटेल में आपके साथ वीडियो शेयर किया। और दूसरा दरवाज़ा जो मैं ओपन नहीं करती हूँ ना, वहाँ पर मैंने क्या किया है कि इस तरह से ये आर्टिफिशियल फ्लावर की लड़ी को लगाया, तो इससे बहुत ही अच्छा सा इसका लुक आ रहा है। ऊपर मैंने गणपति की जो फ्रेम थी उसे अपनी बेटी की उसे लगाया। तो आप इस बात का खास ध्यान रखिएगा कि मैंने ये भगवान का जो फ़ोटो है उसे घर के बाहर नहीं लगाया है। मेरे ये एंट्रेंस का दरवाज़ा इस तरह का एक और बाहर दरवाज़ा है, उसके बाद का ये भाग है, इसीलिए मैंने भगवान के फ़ोटो को यहाँ लगाया है। मेन डोर पर मैं कभी भी भगवान के फ़ोटो को लगाती नहीं हूँ। और पीछे का एक और जो हमारे सामने की बाजू का ये जो है मेरी जाली, वहाँ पर मैंने इस तरह से जो है कर्टन बना दिया है। और ये भी मैंने किस तरह से आप पुराने अपने दिए से बना सकते हैं हैंगिंग, ये आइडिया आपके साथ डिटेल में शेयर किया है, तो उसे यहाँ पर मैंने बना के लगाया हुआ है। और यहाँ पर जो है नीचे की साइड पर मैंने क्या किया है कि यहाँ पर मैंने ये जो बैठने के लिए आसन है, एक तरफ तो मैंने आर्टिफिशियल ग्रास लगाया, लेकिन यहाँ पर मैंने सारे लेसेस के टुकड़ों को आपस में जोड़कर एक बड़ा सा जो है आप बोल सकते हैं बैठने के लिए मैंने व्यवस्था की है। और इसे टेबल रनर की तरफ भी मैं यूज़ कर लेती हूँ, तो इस तरह से भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। सब लेसेस को आपस में जोड़ा है। हाँ, मैंने बाहर निकलते टाइम हम जब भी शूज़ पहनते हैं तो उसके लिए यहाँ पर ही मैंने सारे सॉक्स को और उसके सामान को रख दिया है मेरे हस्बैंड के, तो जिससे उनको भी जाने के टाइम प्रॉब्लम ना हो। और ये भी मैंने एक शू बैग बॉक्स में से ही तैयार किया है। और इसके साथ ही ये तो आपने मेरा वीडियो देखा है कि मैंने सिलेंडर को ही यहाँ पर रखा हुआ है, उसी को मैंने यहाँ पर एक हाइट दी है इससे। और यहाँ पर मैंने जो है सीडी, पुराने सीडी को लेकर उस पर कुछ पेपर नैपकिन से फ्लावर बना के यहाँ पर डेकोरेट किया हुआ है। ऊपर के साइड पर मैंने यहाँ पर ये वुडन की जो प्लेट है उसके ऊपर टी कोस्टर से इसे सजाया है। जी हाँ, क्योंकि आप चाहे तो यहाँ पर मैं इसे डायरेक्ट भी लगाऊँगी तो ये बहुत प्यारी लगेगी, लेकिन प्रॉब्लम ये था कि इसका और हमारी जो वॉल है उसका कलर एक हो जा रहा था, जिससे ये बहुत अच्छी तरह से विजिबल नहीं हो रहा था। इसलिए मैंने यहाँ पर वाटर कलर का ही यूज़ किया है। पोस्टर या तो वाटर कलर का यूज़ किया है, एक्रेलिक कलर का भी आप यूज़ नहीं करेंगे तो भी ये बहुत प्यारा सा लगता है। और देखिए मैंने कुछ इस तरह से इसे टी कोस्टर लगाया और ये भी मैंने डबल टेप की मदद से ही चिपकाया है, जिससे मैं कभी चाहूँ तो कुछ और भी लुक में इसे जो है बीच में से निकाल कर इसमें कुछ और भी लगा सकती हूँ। यहाँ के लोकल मेले में से मैंने ये छोटा सा जो है खिलौना खरीदा था, इसे लगा दिया है। और देखिए इसका लुक कितना प्यारा आ रहा है मेरे इस एंट्रेंस का। जी हाँ, और ये जो मैंने तैयार किया है ना, बीच में आपको बॉल हैंगिंग दिख रहा है, वो मैंने जो पेपर कप आते हैं चाय के छोटे छोटे से, उसी से तैयार किया है। और इसका आइडिया भी मैं डिटेल में आपके साथ शेयर करूंगी कि ये मैंने किस तरह से तैयार किया है। और देखिए बिफोर आफ्टर मेरा ये इस साइड का भी कितना प्यारा लग रहा है। नीचे के साइड पर मैंने सारे लेसेस के इतने छोटे छोटे से ही टुकड़े थे, इन्हें मैंने आपस में जोड़कर एक जो है फ्लोर मैट आप बोल सकते हैं, इसको मैंने तैयार किया है। और ये बहुत ही प्यारा लग रहा है क्योंकि यहाँ पर भी इस तरह का लेसेस का वर्क है और यहाँ पर भी नीचे इस तरह का वर्क है। और देखिए इसका फाइनल लुक हमारा कितना प्यारा आ रहा है।
और ये जो मैंने बनाया है ना, इसमें मेरे पास जूट की मुझे टोकरी नहीं मिली थी तो मैंने प्लास्टिक की जो फ्रूट की टोकरी आती है उसी का यूज़ किया है और इससे ही इसे कंप्लीट किया है और ये बहुत ही प्यारा सा लग रहा है। और देखिए कितना प्यारा सा हमने इसे कंप्लीट किया है। और अब देखिए मेरा ये फाइनल लुक, जिसे देखकर आपको लगेगा कि जी हाँ, हम भी कुछ भी कर सकते हैं। अगर हमारे पास कुछ भी नहीं है तो आप बिल्कुल भी निराश ना होइए। घर में ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनका आप फिर से रीयूज़ करके अपने घर को बहुत प्यारा सजा सकते हैं, अपनी क्रिएटिविटी को बता सकते हैं। अगर आप अभी तक इस वीडियो में बने हुए हैं, इसका मतलब कि आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल नहीं जाइएगा, सब्सक्राइब करना फ्री है। और ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर से मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नए इंटरेस्टिंग आइडिया के साथ।